इस वीडियो में अपने बात करेंगे यंत्र और शस्त्र के बारे में। शल्य का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है यंत्र एंड शस्त्र। तो देखो सबसे पहले अपन इन दोनों में डिफरेंस देखेंगे। तो यंत्र क्या होता है? शल्य को निकालने के लिए, शल्य को निकालने के लिए अपन प्रयोग में लेते हैं यंत्र को। अब शल्य क्या होता है? तो देखो मन और शरीर, मन और शरीर में जो बाधा उत्पन्न करता है उसको बोलते हैं शल्य। और शल्य को निकालने के लिए अपन प्रयोग में लेते हैं यंत्रों को। और शस्त्र क्या होता है? जिसके द्वारा शरीर पर हिंसा की जाए, जिसके द्वारा छेदन, वेदन, लेखन आदि कर्म किया जाता है, उसको बोलते हैं शस्त्र। तो सबसे पहले यंत्र की परिभाषा अकॉर्डिंग सुश्रुत के अनुसार, तो यह कोटेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सुश्रुत के अनुसार यंत्र की परिभाषा, तत्र मन शरीर बाध कराणी शल्यानि तेषाम आहरण उपायो यंत्राणि। तो मन और शरीर में जो बाधा उत्पन्न करता है उसको बोलते हैं शल्य। और शल्य को निकालने के लिए तेषाम आहरण उपायो, शल्य को निकालने के लिए यंत्र प्रयोग में लेते हैं अपन। ठीक है, फिर बात करते हैं यंत्र के प्रकार। तो देखो यंत्र है ना छह प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? स्वस्तिक यंत्र, संदश यंत्र, ताल यंत्र, नाड़ी यंत्र, शलाका यंत्र और उपयंत्र। यह छह प्रकार के यंत्र। अब देखो स्वस्तिक यंत्र ये होते हैं चौबीस, इनकी संख्या होती है चौबीस। संदश यंत्र इनकी संख्या होती है दो। ताल यंत्र इनकी संख्या भी दो। नाड़ी यंत्र इनकी संख्या बीस। शलाका यंत्र इनकी संख्या अट्ठाईस और उपयंत्र इनकी संख्या पच्चीस। तो देखो सबसे ज़्यादा शलाका यंत्र इनकी संख्या होती है अट्ठाईस। इसके बाद में होते हैं उपयंत्र, इनकी संख्या होती है पच्चीस। अब देखो टोटल मिला के होते हैं वन जीरो वन, एक सौ एक। तो देखो यंत्र की संख्या हो गई एक सौ एक और प्रकार हो गए छः। ठीक है, प्रकार छः और यंत्रों यंत्र की संख्या एक सौ एक। अब देखो स्वस्तिक यंत्र, इसका परिमाण, इसकी लंबाई होती है अठारह अंगुल। संदश यंत्र, इसकी लंबाई होती है सोलह अंगुल और ताल यंत्र, इसकी लंबाई होती है बारह अंगुल। ठीक है, तो यंत्र के प्रकार छः, संख्या एक सौ एक और स्वस्तिक यंत्र अठारह अंगुल, संदश यंत्र सोलह अंगुल एंड ताल यंत्र बारह अंगुल। नेक्स्ट बात करते हैं यंत्र की संख्या। तो यंत्रों की संख्या होती है एक सौ एक, यह मैंने बता दिया। और देखो प्रधानतम, प्रधानतम यंत्र होता है हस्त, जबकि प्रधान यंत्र होता है कंगमुख यंत्र। Very very important.
श्लोक में कोटेशन में प्रधानतम लिखा गया है, ठीक है। तो प्रधानतम ये यंत्र होता है हस्त, हाथ, जबकि प्रधान यंत्र कंगमुख यंत्र। यह भी इंपॉर्टेंट है कि प्रधानतम यंत्र कौन सा है, हस्त। नेक्स्ट बात करते हैं यंत्र के गुण, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आगे पढ़ेंगे अपन शस्त्र के गुण, फिर क्षार के गुण, है ना। तो यह आपको श्लोक याद करना है, यंत्र के गुण अकॉर्डिंग सुश्रुत। तो देखो अपन है ना जो ये यंत्र और शस्त्र ये टॉपिक पढ़ रहे हैं, यह अकॉर्डिंग सुश्रुत, सुश्रुत के अनुसार पढ़ेंगे अपन। यंत्र के प्रकार छह सुश्रुत के अनुसार, यंत्र की संख्या 101 सुश्रुत के अनुसार, यंत्र के गुण छह सुश्रुत के अनुसार। समाहितानि यंत्राणि खर संलक्षण मुखानि च सुदृढ़ानि सुरूपाणि सुग्राणि च कार्येत। तो समाहित और फिर खर मुखानी संलक्षण यानी मर्दुमुख, सुदृढ़, सुरूप और सुग्राही, यह छह गुण यंत्र के अकॉर्डिंग सुश्रुत, सुश्रुत के अनुसार। फिर यंत्र के दोष होते हैं बारह, यह श्लोक आपको याद करना है। इसके बाद आप आगे पढ़ेंगे अपन शस्त्र के दोष, है ना, तो दोनों में कंफ्यूज हो जाओगे, इसीलिए दोनों के कोटेशन याद करना है आपको सुश्रुत के अनुसार। तो सुश्रुत के अनुसार यंत्र के दोष बारह, अतिस्थूलम, असारम, अतिदीर्घम, अतिह्रस्वम, अग्राही, विषमग्राही, वक्रम, शिथिलम, अत्युन्नतम, मर्दुकिलम, मर्दुमुखम और मर्दुपासम इति द्वादश, यानी यंत्र के दोष होते हैं बारह। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं यंत्र के कार्य। तो देखो सुश्रुत ने यंत्र के चौबीस कार्य बताए हैं, जबकि वाग्भट ने यंत्र के चौदह कार्य बताए हैं, है ना। ये क्वेश्चन आ गया, वाग्भट के अनुसार यंत्र के कार्य होते हैं चौदह, ये क्वेश्चन आ चुका है। अब अपन यहाँ बात करेंगे सुश्रुत के अनुसार यंत्र के कार्य होते हैं चौबीस, निर्गातन, पूरण, बंधन, व्यूहन, वर्तन, चालन, विवर्तन, विवरण, पीड़न, मारक, विशोधन, विकर्षण, आहरण, आंछन, उन्नमन, विनमन, भंजन, उन्मंत, आचूषण, दारुण, ऋजुकरण, प्रक्षालन, प्रदमन और परमार्जन। ये चतुर्विष्टि, ये चौबीस कर्म होते हैं यंत्रों के। इंपॉर्टेंट है तीनों ही कोटेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। यंत्र के गुण छह, यंत्र के दोष बारह, यंत्र के कार्य सुश्रुत के अनुसार होते हैं चौबीस और वाग्भट के अनुसार होते हैं चौदह। नेक्स्ट बात करते हैं यंत्रों के उपयोग। तो देखो छह प्रकार के यंत्र पढ़े थे अपन ने, स्वस्तिक, संदस, ताल, नाड़ी, शलाका और उपयंत्र। अब इनके उपयोग देखेंगे अपन। तो मैंने डेफिनेशन बताई थी यंत्र की, शल्य को निकालने के लिए। अब कौन सी शल्य को निकालने के लिए यह पढ़ेंगे अपन। तो स्वस्तिक यंत्र अस्थिगत शल्य को निकालने के लिए, अस्थि विदष्ट शल्य ऊर्धनार्थम, अस्थिगत शल्य को निकालने के लिए स्वस्तिक यंत्र को उपयोग में लेते हैं। यह भी क्वेश्चन आ चुका है, मैचिंग वाला क्वेश्चन आया था यहाँ से, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। संदश यंत्र त्वक मांस, शिरा, स्नायु, इनमें शल्य को निकालने के लिए। फिर ताल यंत्र, कर्ण, नासा और नाड़ीगत शल्य को निकालने के लिए। फिर नाड़ी यंत्र, स्रोतसगत शल्य के निहरण के लिए, व्याधि दर्शन के लिए, एस्पायरेशन आचूषण के लिए और अर्श आदि में क्रिया सुगमता के लिए इनमें प्रयोग में लेते हैं नाड़ी यंत्र को। फिर शलाका यंत्र ऐषण कर्म करने के लिए और अग्निकर्म करने के लिए। तो ये यंत्रों के उपयोग। फिर बात करते हैं अपन शस्त्र की। तो मैंने बता दिया जिसके द्वारा शरीर पर हिंसा की जाए और जिसके द्वारा छेदन, वेदन, लेखन, वेदन आदि कर्म करते हैं उसको बोलते हैं शस्त्र, और ये तेज धार वाले होते हैं। तो देखो शस्त्रम ही शरीर हिंसकम इति, जिसके द्वारा शरीर पर हिंसा की जाए, ये आचार्य चक्रपाणि के अनुसार इंपॉर्टेंट है। चक्रपाणि के अनुसार शस्त्र की परिभाषा है ना, इंपॉर्टेंट है ये। अब बात करते हैं शस्त्र की संख्या। तो सुश्रुत ने शस्त्र की संख्या बताई है बीस और आचार्य वाग्भट ने शस्त्र की संख्या बताई है छब्बीस और यंत्र की संख्या होती है एक सौ एक और यंत्र के भेद होते हैं छह, स्वस्तिक, संदस, ताल, नाड़ी, शलाका और उपयंत्र। और शस्त्र इनकी संख्या होती है बीस। अब बीस कौन कौन से है यह भी इंपॉर्टेंट है और देखो यह क्रम से आपको याद करना है। तो देखो मंडलागर, करपत्र, वर्दीपत्र, नक्षस्त्र, मुद्रिका, उत्पलपत्र, अर्धधार, सूची, कुशपत्र, अट्टीमुख, सरारीमुख, अंतर्मुख, त्रिकुचक, कुटारिका, व्रीमुख, आरा, वेतसपत्रक, बड्डिस, दंत शंकु और एसणी, है ना, एसणी याद करना है। तो ये हो गए शस्त्र की संख्या। शस्त्र की संख्या बीस इंपॉर्टेंट है। और देखो वाग्भट ने छब्बीस बताई है तो बीस तो ये हो गए, छह और कौन कौन से हो गए, सर्पमुख, खज, कुर्च, कर्तरी और कर्ण वेदन शस्त्र और लिंग नाश वेदनी शलाका। तो वाग्भट के अनुसार छब्बीस और सुश्रुत के अनुसार बीस, यह इंपॉर्टेंट है वेरी वेरी। और वाग्भट ने छह कौन से एक्स्ट्रा बताए हैं, यह भी इंपॉर्टेंट है। फिर बात करते हैं देखो सूची है ना, नीडल किसके लिए यूज में लेते हैं, सीवन कर्म करने के लिए। तो यह भी तीन प्रकार की होती है। यह शस्त्र में पढ़ा था अपने सूची, तो यह सीवन कर्म करने के लिए, और यह तीन प्रकार की होती है, व्रत, आयत और धनुवक्रा। व्रत इसकी लंबाई दो अंगुल होती है और अल्प मांस वाले अंगों एंड, एंड संधियों में यूज में लेते हैं। इसको कहाँ पे प्रयोग में लेंगे, जहाँ पे अल्प मांस होगा और जॉइंट्स में, है ना। और फिर आयत, ये त्रिकोण और तीन धार वाली, और यह मांसल प्रदेश में, यह अल्प मांस और यह मांसल प्रदेश में। फिर धनुर्वक्रा, मरम, फलकोश और उदर प्रदेश में, इंपॉर्टेंट है मरम, ठीक है, इसमें यूज में लेते हैं धनुवक्रा सूची को। फिर बात करते हैं शस्त्रों का प्रमाण। तो देखो सरारी मुख, इसकी इसका प्रमाण होता है दस अंगुल। सरारी मुख इंपॉर्टेंट है, इसका प्रमाण दस अंगुल। नखशस्त्र और ऐषणी इनका प्रमाण होता है आठ अंगुल। और मुद्रिका, इसका प्रमाण होता है तर्जनी अग्र पर्व सदस्य, तर्जनी अग्र पर्व सदस्य। फिर शेष और जो बाकी रह गए उनका प्रमाण होता है छह अंगुल। तो आपको सरारी मुख दस अंगुल, नक्षस्त्र और ऐषणी आठ अंगुल, मुद्रिका तर्जनी अग्र पर्व सदस्य और बाकी के है उनका प्रमाण होता है छह अंगुल। यह भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन शस्त्र के गुण, है ना। तो देखो तानी सुग्राणी सुलोहानी सुधाराणी सुरूपाणी सुसमाहित मुख अग्राणी अकरालानी चेती शस्त्र संपत, है ना। तो शस्त्र के छह गुण होते हैं सुश्रुत के अनुसार, और इसको ही बोला है शस्त्र संपत, है ना। शस्त्र संपत ये इंपॉर्टेंट है। तो कौन कौन से हो गए? सुग्राही, सुलोहानी, सुधाराणी, सुरूपाणी, सुसमाहित मुख अग्राणी और अकरालानी, मतलब डरावनी नहीं होनी चाहिए। तो यह गुण, यह शस्त्र के छह गुण। फिर बात करते हैं शस्त्र के दोष, ये होते हैं आठ आचार्य सुश्रुत के अनुसार। तो देखना कौन कौन सी है, ये कोटेशन इंपॉर्टेंट है। ऐसा का ऐसा क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि शस्त्र के दोष लिखिए या फिर यंत्र के दोष लिखिए, ठीक है। तो शस्त्र के आठ दोष कौन कौन से है? ततर, वक्रम, कुंटम, खंडम, खरदारम, अति स्थूलम, अति तुच्छम, अति दीर्घम, अति ह्रस्वम इति अष्टो शस्त्र दोषा। तो ये आठ शस्त्र के दोष आचार्य सुश्रुत के अनुसार, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट बात करते हैं शस्त्र धारा का प्रमाण, है ना, जो शस्त्र की धार होती है उसका प्रमाण। तो देखो भेदन कर्म के लिए मासूरी, लेखन कर्म के लिए अर्ध मासूरी, वेदन और विश्रावण के लिए केशिकी और छेदन के लिए अर्ध केशिकी। यह शस्त्र धार का प्रमाण होना चाहिए। अगर भेदन कर्म कर रही है तो शस्त्र की धार का प्रमाण मासूरी, और लेखन कर्म कर रहे हैं तो अर्ध मासूरी। वेदन और विश्रावण के लिए केशी की और छेदन के लिए अर्ध केशी की। फिर बात करते हैं शस्त्र पाइना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन आता है शस्त्र पाइना। तो देखो शस्त्र की धार, शस्त्र की धार को तेज करने के लिए शस्त्र को गर्म करेंगे और गर्म करके बाद में सार में, जल में या फिर तेल में डुबोने की क्रिया को बोलते हैं शस्त्र पाइना। तो शस्त्र की धार को तेज करने के लिए शस्त्र को गर्म करेंगे और फिर उनको सार में या फिर जल में या फिर तेल में डुबोने की प्रक्रिया को बोलते हैं शस्त्र पाइना। अब सार में डुबो रहे हैं तो सार पाइना, जल में डुबो रहे हैं तो उदक पाइना और तेल में डुबो रहे हैं तो तेल पाइना। तो ये तीन टाइप के हो गए, सार पाइना, उदक पाइना और तेल पाइना। तो देखो सार पाइना इसको किस में यूज में लेते हैं अपन? सर, शल्य, अस्थि छेदन के लिए। फिर उदक पाइना, है ना, इसको मांस छेदन के लिए, भेदन के लिए और पाटन के लिए।
तेल पाइना शिरावेदन के लिए और स्नायु छेदन के लिए अपन करेंगे तेल पाइना। फिर बात करते हैं अनुशस्त्र। तो अनुशस्त्र होते हैं चौदह। कौन कौन से होते हैं? त्वक्सार, स्फटिक, कांच, कुरुविंद, जलोका। इंपॉर्टेंट है, जलोका होती है अनुशस्त्र। अग्नि, सार, नख, गोजी पत्थर, शेपालिका पत्थर, साग पत्थर, करीर, बाल और अंगुली। बाल भी इंपॉर्टेंट है। तो यह सुश्रुत के अनुसार अनुशस्त्र होते हैं चौदह, यह भी इंपॉर्टेंट है। फिर देखो अनुशस्त्र भी है और अनुयंत्र भी है। नख, बाल, अंगुली, अग्नि और सार, इसमें जलोका नहीं है, यह इंपॉर्टेंट है। जलोका होता है अनुशस्त्र। फिर देखो शस्त्र के कर्म है ना, मैंने बताया था शरीर, जो शरीर जिसके द्वारा शरीर पर हिंसा की जाए और जिसके द्वारा छेदन, भेदन, लेखन आदि कर्म किए जाते हैं उसको बोलते हैं शस्त्र। तो शस्त्र के कर्म सुश्रुत ने आठ बताए हैं, चरक ने छह बताए हैं और वाग्भट ने तेरह बताए हैं। तो अपन पढ़ेंगे सुश्रुत के अनुसार आठ शस्त्र कर्म: छेदन, भेदन, लेखन, वेदन, ऐसन, आहरण, विश्रावण, शिवन। ये आठ शस्त्र कर्म। छेदन इसको बोलते हैं एक्सीजन, भेदन इसको बोलते हैं इंसिजन, लेखन स्क्रेपिंग, वेदन पंक्चरिंग, हेसन प्रोबिंग, आहरण एक्सट्रैक्शन हो गया, विश्रावण ड्रेनेज हो गया, शिवन कर्म सूचरिंग हो गया। तो यह सुश्रुत के अनुसार अष्टकर्म, अष्ट शस्त्र कर्म। अब देखो सबसे पहले छेदन कर्म, तो कौन कौन सी डिजीज में अपन छेदन कर्म करेंगे? देखो भगंदर, श्लेष्मिक ग्रंथि, अर्श, चरमकील, अदृश, ये याद करना है, अदृश, उपदंश और अधिमास, इन व्याधियों में अपन छेदन कर्म, एक्सीजन कर्म करते हैं। ठीक है, और भी है लेकिन यह मेन मेन है, ठीक है, यह तो आपको याद करनी है। फिर भेदन कर्म, इंसिजन कौन कौन सी डिजीज में करेंगे? वर्दी रोग में, वर्ण सोप में, विदारिका, परमेय पीड़िका, स्तन विद्रधि और शूद्र रोग में। इंपॉर्टेंट है शूद्र रोग। देखो शूद्र रोग होते हैं चौवालीस, जबकि सूख दोष होते हैं अठारह, आचार्य सुश्रुत के अनुसार। लेखन क्रम, स्क्रेपिंग कौन कौन सी डिजीज में करेंगे? ग्रंथि रोग, वर्तमगत रोग में, है ना, वर्तमगत रोग की संख्या होती है ट्वेंटी वन, किलास मांसवर्धी रोग में। फिर वेदन, पंक्चरिंग, मूत्रवर्धी, जलोदर, विकृत शिराओं में, जलोदर इंपॉर्टेंट है, इसमें करते हैं अपन पंक्चरिंग। फिर ऐसन क्रम, प्रोबिंग, शल्य युक्त नाड़ियां, उन्मार्गी वर्णों में। फिर आहरण, एक्सट्रैक्शन, तीन प्रकार की शर्करा उसमें करेंगे अपन, दंत शर्करा, पाद शर्करा, मूत्र शर्करा, अस्मरी में और मूढ़ गर्भ में। फिर विश्रावण ड्रेनेज, सन्निपातज विद्रधि को छोड़कर पांचों विद्रधि में करेंगे अपन विश्रावण कर्म। फिर कुष्ठ में सल्लीपद, उपदंश, स्तन रोग और शूद्र रोग। देखो शूद्र रोग है ना, भेदन कर्म भी भेदन में भी आया है और विश्रावणों में भी आया है। फिर शिवन, सूचरिंग, मेदजन्य रोग जिनमें वेदन हो गया हो और जिनका लेखन कर्म हो गया हो उनमें करेंगे सीवन कर्म। और सद्योजात वर्ण में और चल संधि आश्रय युक्त सद्योवर्ण में इनमें करते हैं अपन सीवन कर्म सूचरिंग। फिर देखो सीवन सूचरिंग चार प्रकार की, वेलितक, गोफणिका, तुनसेवनी और रिजु ग्रंथि। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आचार्य सुश्रुत के अनुसार सीवन के चार प्रकार कौन कौन से है? वेलितक, गोफणिका, तुनसेवनी एंड रिजु ग्रंथि। फिर शस्त्र कर्म के व्यापद चार बताए गए हैं, जो अपन छेदन भेदन लेखन कर्म कर रहे हैं उनके व्यापद चार। हीन छेद हो सकता है, आवश्यकता से अधिक छेदन हो सकता है, तिर्यक छेदन हो सकता है और असावधानी के कारण अपने ही शरीर का छेदन हो सकता है। तो यह शस्त्र कर्म के चार व्यापद, यह भी इंपॉर्टेंट है। और सीवन के चार प्रकार। फिर शल्य चिकित्सक के गुण, सर्जन के क्या क्या गुण होने चाहिए? शूरता, शस्त्र कर्म आदि में शीघ्रता, फिर शस्त्र की धार तेज होनी चाहिए और शस्त्र का कलेक्शन पहले से ही करके रखना होना चाहिए, यह भी उसमें नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। फिर शस्त्र कर्म करते समय पसीना ना आना, हाथ न कांपना और असमोह है, ये हो गए शल्य चिकित्सक के गुण। नेक्स्ट बात करते हैं शस्त्र कर्म का अभ्यास। देखो अपने शस्त्र कर्म पढ़े आठ, छेदन, भेदन, लेखन, वेदन, ऐसन, आहरण, विश्रावण और सीवन, जिसको बोलते हैं सूचरिंग। यह अष्टविध शस्त्र कर्म तो कौन कौन सी डिजीज में करते हैं यह अपने पढ़ लिया है ना, कि छेदन कर्म कौन सी डिजीज में करेंगे, भेदन कर्म कौन सी डिजीज में करेंगे। और अब पढ़ेंगे अपन इनकी प्रैक्टिस कि छेदन एक सीजन है ना किस किस पे कर सकते हैं, भेदन कर्म अपन किस किस पे कर सकते हैं। छेदन कर्म की प्रैक्टिस करनी है तो अपन इन पर है ना प्रैक्टिस करेंगे। तो देखो जो अष्टविध शस्त्र कर्म है उनकी प्रैक्टिस, उनका अभ्यास अपन किस किस पे करेंगे। तो देखना छेदन कर्म किस पे करेंगे, एक सीजन पुष्पफल, अलाबू, कालिंदक, करकारुक, कवड़ी मतलब ककड़ी, इन पे करेंगे अपन छेदन कर्म। देखो ये इंपॉर्टेंट है, शस्त्र कर्म का अभ्यास वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। छेदन कर्म में पुष्पफल, अलाबू, कालिंदक, करकारुक यानी ककड़ी। फिर भेदन कर्म किस पे करेंगे अपन, दरती जिसको बोलते हैं मसक, बस्ती और परसेवक में कीचड़ और पानी भरकर यह करेंगे अपन भेदन। फिर लेखन कर्म किस किस पे कर सकते हैं अपन प्रैक्टिस, तो देखो विस्तृत एवं रोमयुक्त चर्म पर। फिर वेदन कर्म मर्त पशु की शिरा पर और कमलनाल पर। ऐसन कर्म दीमक द्वारा खोखली की हुई लकड़ी में, कमलनाल, बांस, शुष्क अलाबू के मुख में, इन पे अपन करेंगे ऐसन कर्म। फिर आहरण पनस, बिंबी फल, बिलू फल मज्जा मर्त पशुओं के दंत पर। फिर विश्रावण कर्म तो सालमली फलक पर मोम की परत चढ़ाकर। फिर सीवन कर्म तो पतले तथा मोटे वस्त्र के किनारों में।
और मृदु चर्म पर। फिर बंद तो वस्त्र तथा मृत्तिका से निर्मित पुतलों के अंग प्रत्यंग पर करेंगे अपन बंद। फिर सार और अग्निकर्म मृदु मांस के टुकड़ों पर, इन पे अपने सीखेंगे सार कर्म और अग्निकर्म। फिर कर्ण संधि बंधन, तो मृदु चर्म पर, मांसपेशी और कमलनाल पर, इन पर सीखेंगे अपन कर्ण संधि बंधन करना, ठीक है। तो यह पढ़े अपन ने जो अष्टविध शस्त्र कर्म है उनकी प्रैक्टिस, उनका अभ्यास, और इसको बोलते हैं योग्या विधि, ठीक है। जो अष्टविध शस्त्र कर्म है उनकी प्रैक्टिस, अभ्यास जिस पे करते हैं अपन, इन पे करते हैं, है ना, इसको बोलते हैं योग्या विधि। तो देखो इसके बाद में विशिकानुप्रवेश, विशिकानुप्रवेश मतलब योग्य विधि, मतलब अपने प्रैक्टिस कर ली, प्रैक्टिस करने के बाद में अब अपन है ना पेशेंट को देखेंगे, पेशेंट पर अपन प्रयोग करेंगे, है ना, पेशेंट अपन देखेंगे, ओपीडी में बैठेंगे, पेशेंट देखेंगे अपन, है ना। अब अपन रियल डॉक्टर हो गए तो उसको बोलती है विशिकानुप्रवेश, है ना। अब अपने मेडिकल फील्ड में इंटर कर गए, अपने प्रैक्टिस कर ली, काम सीख लिया, अब अपन पेशेंट पर ऑपरेशन करेंगे, उसको बोलते हैं विशिकानुप्रवेश, ठीक है। तो योग्य विधि और विशिकानुप्रवेश ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ओके।